दोस्तों, जस्ट अभी कुछ घंटों पहले एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आई है। एक कंपनी ने यहाँ पे धमाकेदार स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है सिक्स इस टू वन के रेशियो से। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टॉक के कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। तो इस कंपनी ने लास्ट सिक्स मंथ्स के अंदर में अपने इन्वेस्टर्स को 50% के रिटर्न्स दे दिए हैं, जो कि पिछले छह महीने के हिसाब से काफी अच्छे रिटर्न्स हैं। एंड इस स्टॉक का जो करंट प्राइस है टू हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 120 करोड़ रुपीस की है। इस स्टॉक का जो पीई रेशियो है वो 44 का है। थोड़ा सा आप कह सकते हो कंपनी का स्टॉक ओवर वैल्यूड है। बुक वैल्यू स्टॉक की 84.8 रुपीस की है। कंपनी का Dividend यील्ड 0% का है। अगर आप कंपनी का R O C E return on capital employed देखेंगे तो ये 7.02% का है। एंड वही जो कंपनी का R O E return on equity है वो 7.05% का है। अब कंपनी का आर ओ सी ई और आर ओ ई तो काफी कम है, मतलब ग्रोथ पर्सपेक्टिव से कंपनी उतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है और जो कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो है वो सिर्फ 0.29 का है, तो ज्यादा डेट कंपनी के ऊपर में मौजूद नहीं है, जो कि काफी अच्छी बात है। अब आ जाते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात कर लेते हैं। सिंपली लास्ट वन ईयर को हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे। सबसे पहले कंपनी की सेल्स की बात कर लेते हैं, तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स 24.52 करोड़ रुपीस की थी, वहीं 2023 के अंदर में ये बढ़ करके 46.49 करोड़ पे आ चुकी है। तो लास्ट वन ईयर के अंदर कंपनी की सेल्स ऑलमोस्ट यहाँ पे डबल हो चुकी है, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है। बट वहीं अगर आप कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो जहां पे 2022 में 3.16 करोड़ का था, वहीं 2023 के अंदर में ये ज्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है एंड सिर्फ 3.61 करोड़ पे ही आया है। तो कंपनी की सेल्स में इतना ज्यादा ग्रोथ हमें देखने को मिला, उसके बावजूद भी ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे नहीं बढ़ा, जिसका सीधा सा मतलब है कि कंपनी के एक्सपेंसेस काफी तेजी से बढ़े हैं लास्ट वन ईयर के अंदर में, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छी चीज नहीं है। अगर आने वाले क्वार्टर्स के अंदर में कंपनी अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल कर लेती है तब यहाँ पे आपको कुछ अच्छा भरा आता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर हम कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो जहां पे 2022 के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 2.80 करोड़ का था, वहीं 2023 के अंदर में कुछ भी ज्यादा इंक्रीमेंट यहाँ पे हमें नहीं देखने को मिला एंड 2.87 करोड़ पे आ चुका है। ऑल ओवर जो भी प्रॉब्लम है वो कंपनी के एक्सपेंसेस के अंदर में ही है। आने वाले टाइम में अगर कंपनी अपने एक्सपेंसेस पे कंट्रोल कर लेती है तब डेफिनेटली यहाँ पे एक अच्छा बाय हो सकता है। अभी फिलहाल के लिए उतना अच्छा नहीं दिख रहा है। अगर हम बात करें इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो हमारे पास में सितंबर 2023 वाले क्वार्टर का लेटेस्ट डेटा है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में 73.09% की होल्डिंग मौजूद है और जो पब्लिक है यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स उनके पास में 26.92% का स्टेक मौजूद है।
ऑल ओवर देखा जाए तो काफी अच्छी बात है। 2020 2021 के अंदर में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग भी इंक्रीज करी है और साथ ही साथ में और उसके बाद कभी भी कंपनी के प्रमोटर्स ने अपने स्टेक्स को यहाँ पे लिक्विडेट नहीं करा, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है। All over share holding pattern हमें अच्छे देखने को मिल जाते हैं। अगर हम बात करें स्टॉक के नाम की तो कंपनी का नाम है Pooja entertainment and films limited. इस कंपनी का जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का कोड है वो है five three two zero double one. अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की। तो जस्ट अभी कुछ घंटों पहले कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है सिक्स इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपको छह stocks एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में आपका एक स्टॉक यहाँ पे सात stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी stocks हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे सात stocks के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। हर एक स्टॉक के ऊपर में आपको छह stocks का बोनस मिलने वाला है। एंड इस बोनस को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर। Till then bye.